नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और इस समय बड़ी खबर Bollywood से जुड़ी हुई आ रही है। आपको बता दें कि जहां KRK ने एक ट्वीट किया था और ये कहा था कि वो एक बार फिर से वापस आ गए हैं और वो अब बदला लेकर के रहेंगे। आपको बता दें कि जेल से जमानत पर रिहा होने के बाद KRK ने ये ट्वीट किया था, लेकिन अब वो अपने ही इस ट्वीट से पलट गए हैं। इसी के साथ ही उन्होंने ट्वीट करके ये कहा कि ये जो जानकारी फैलाई जा रही है वो मीडिया हाउसेस के द्वारा फैलाई जा रही है, उन्होंने ऐसा कोई बात नहीं कहा है और वो किसी से बदला नहीं लेना चाहते। इसी के साथ ही उन्होंने एक और खुलासा किया है और कहा है कि 10 दिनों तक जब वो जेल के अंदर रहे तो सिर्फ और सिर्फ पानी पीकर ही जिंदा रहे हैं और इस दौरान उन्होंने अपना 10 किलो का वेट कंट्रोल किया है। वहीं दूसरी बड़ी खबर आ रही है कि फिल्म एक्टर Prabhas जो है अपनी अपकमिंग मूवी adipurush को लेकर के लगातार प्रमोशन के सिलसिले में लगे हुए हैं और इसको लेकर के जहां रामलीला को लेकर के एक और खबर आ रही है कि दिल्ली में आयोजित होने वाली लाल किला की जो रामलीला है उनके संयोजक और इसी के साथ ही जो वहां के अध्यक्ष हैं उन्होंने adipurush के लिए और Prabhas को ये निमंत्रण दिया है कि वहां पर जो लंकेश का दहन होता है उसके लिए Prabhas वहां पर आए और उन्हीं के द्वारा लंकेश का दहन किया जाएगा। तो ये कहीं ना कहीं जो लोकप्रियता बढ़ती जा रही है साउथ के एक्टर Prabhas की, उसको लेकर के कही जा रही है। इसी के साथ ही जो अर्जुन है वहां के संयोजक, उनका ये भी कहना है कि जो Prabhas है वो लगातार ऐसी फिल्मों और प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं जो कि भारतीय इतिहास और भारतीय परंपरा की जड़ों से जुड़ी हुई है, जिसकी वजह से वो लगातार पॉपुलर हो रहे हैं और इसी वजह से हम उन्हें आमंत्रित कर रहे हैं कि जो रामलीला में रावण दहन होगा तो उन्हीं के द्वारा उसका दहन किया जाएगा। आपको बता दें कि फिल्म समीक्षक कमाल रशीद खान यानी कि KRK लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं। रविवार को उन्होंने अपने Twitter पे बदला लेने वाले ट्वीट को खारिज कर दिया है। दरअसल KRK ने अपने ट्वीट के बारे में एक दूसरा ट्वीट करते हुए कहा, मुझे किसी से कोई बदला नहीं लेना, मीडिया सिर्फ कहानी गढ़ रही है। दरअसल KRK ने रविवार सुबह आठ बज के ग्यारह मिनट पर एक ट्वीट किया था। इस ट्वीट में उन्होंने एंग्री इमोजी के साथ ये लिखा था कि मैं अपना बदला लेने के लिए वापस आ गया हूं। हालांकि इस ट्वीट को कुछ समय के बाद KRK के द्वारा डिलीट कर दिया गया था।
इसके बाद ही KRK ने रविवार को ही शाम छह बज के तिरालीस मिनट पर एक दूसरा ट्वीट करते हुए अपने पुराने ट्वीट को मीडिया द्वारा गढ़ी गई कहानी बता दिया। उन्होंने इस ट्वीट में लिखा, मीडिया नई कहानियां गढ़ रहा है, मैं वापस आ गया हूं और मैं अपने घर पर सुरक्षित हूं। मुझे किसी से बदला लेने की जरूरत नहीं है। मेरे साथ जो भी हुआ वो बुरा हुआ, मैं भूल चुका हूं। मुझे विश्वास है मेरे भाग्य में यही लिखा था। आपको बता दें कि साथ ही एक अन्य ट्वीट में KRK लिखते हैं कि मैं लॉकअप में 10 दिन सिर्फ पानी पीकर गुजारा किया हूं, इसलिए मैंने 10 किलो वजन कम किया है। इसी के साथ ही एक अन्य ट्वीट भी KRK ने किया जिसमें उन्होंने एक्टर शत्रुघ्न सिन्हा को सपोर्ट करने के लिए उनका शुक्रिया अदा किया है। बता दें, एक विवादित ट्वीट को लेकर के Mumbai पुलिस ने KRK को 30 अगस्त को गिरफ्तार किया था, जिसके बाद उन्हें 9 दिन जेल में बिताने पड़े थे। फिलहाल वो जमानत पर रिहा हो चुके हैं और इसी के साथ ही देखने को मिलता है कि कैसे KRK जो है लगातार Bollywood को Boycott करने के तमाम जो फिल्में आ रही थी उसको Boycott करने का ट्रेंड उन्होंने सेट किया था। इसी के साथ ही वो बार-बार Bollywood में उठ रहे नेपोटिज्म को लेकर के सवाल उठाते हुए नजर आए थे, Bollywood के एक्टर्स को लेकर के सवाल उठाते हुए नजर आए थे और ये कहा था कि जिस तरीके से लाल सिंह चड्ढा फ्लॉप हुई है उनका क्रेडिट वो खुद को देते हुए दिखाई दिए थे और कहा था कि मेरी मुहिम आज सफल हो गई है और लाल सिंह चड्ढा मूवी फ्लॉप हो चुकी है। वहीं दूसरी ओर बता दें कि बड़ी खबर ये आ रही है कि लाल किले में आयोजित होने वाले ऐतिहासिक लव कुश रामलीला के दशहरा उत्सव में साउथ फिल्म इंडस्ट्री के सुपरस्टार Prabhas बतौर मुख्य अतिथि शामिल होंगे और रावण का दहन करेंगे। आपको बता दें कि बीते दो सालों में कोविड महामारी के चलते ये विशाल आयोजन नहीं हो सका था, लेकिन इस बार होने वाली रामलीला और रावण दहन में कई सुपरस्टार शामिल होंगे। बता दें, ऐतिहासिक लवकुश रामलीला में दहन के लिए Prabhas को चुने जाने पर बात करते हुए लवकुश रामलीला समिति के अध्यक्ष अर्जुन कुमार ने कहा कि साउथ फिल्म इंडस्ट्री में एक बहुत लोकप्रिय नाम होने के अलावा Prabhas ऐसे प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं जो हमारे भारतीय इतिहास में गहरी जड़ें जमाए हुए हैं। Prabhas ने बाहुबली फिल्म की और अपनी आगामी परियोजना adipurush में भी वे राम की भूमिका निभाते हुए नजर आएंगे। इसलिए हमें लगा कि इस साल रावण दहन करने के लिए वो सबसे बेहतर ऑप्शन साबित होंगे। आपको बता दें कि इसी के साथ ही अर्जुन कुमार ने यह भी कहा कि एक और कारण है कि हमने Prabhas को आमंत्रित किया है, ये कारण है उनकी लोकप्रियता। साउथ फिल्म इंडस्ट्री के एक्टर ने आज पूरे भारत में अपनी लोकप्रियता हासिल की है, उसमें Prabhas सबसे आगे निकल चुके हैं। हमें अभी अन्य हस्तियों को आमंत्रित करना है। हम बेहद खुश हैं कि Prabhas आ रहे हैं। इस कार्यक्रम में आकर वो नई पीढ़ी और युवाओं को हमारी संस्कृति की ओर आकर्षित करेंगे। साथ ही अर्जुन कुमार ने कहा कि दशहरे में कुल तीन पुतले दहन होंगे, एक पुतला रावण का होगा, दूसरा कुंभकर्ण का और तीसरा मेघनाथ का। Prabhas इन तीनों ही पुतलों का दहन करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि इन साल के पुतले 100 फीट के ऊंचे होंगे। लव कुश रामलीला समिति ने प्रधानमंत्री narendra modi और देश के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को भी आमंत्रित किया है। हालांकि आपको बता दें कि इन दोनों की उपस्थिति की फिलहाल पुष्टि नहीं हुई है। गौरतलब है कि Prabhas अपनी आगामी फिल्म adipurush के प्रमोशन में जुटे हुए हैं इन दोनों, और adipurush हिंदुओं की आस्था और प्रेरणा के प्रतीक महाकाव्य रामायण पर आधारित है। इस फिल्म में Prabhas के अलावा सोनल चौहान, सैफ अली खान और कृति सनन को अहम किरदारों में कास्ट किया गया है। बता दें फिल्म का निर्माण टी सीरीज फिल्म्स और रेट्रो फाइल्स द्वारा किया जा रहा है। इसे एक ऐसे समय में हिंदू और तेलुगु दोनों में शूट किया गया था। बता दें कि इसको एक ही समय में हिंदू और तेलुगु दोनों ही भाषाओं में शूट किया गया था। तमिल, मलयालम और कन्नड़ में भी इस फिल्म को डब करके रिलीज किया जाएगा। आपको बता दें कि पौराणिक ऐतिहासिक महाकाव्य रामायण पर आधारित इस फिल्म में Prabhas राम की भूमिका में नजर आएंगे, जबकि कृति सनन मां जानकी यानी कि सीता और सैफ अली खान लंकेश यानी कि रावण के रूप में दिखाई देंगे। बता दें adipurush 12 जनवरी 2023 को दुनिया भर के थिएटर्स में एक साथ रिलीज होगी। इसी के साथ ही बार-बार ये कहा जा रहा है कि साउथ इंडस्ट्री की जो सिनेमा है लगातार ऐसे सब्जेक्ट पर फिल्में बना रही है जो कि लोगों को कनेक्ट कर रही है, ऑडियंस को कनेक्ट कर रही है और कहीं ना कहीं भारतीय इतिहास और भारतीय संस्कृति से जुड़ी हुई फिल्में बनाती हैं, जिसकी वजह से साउथ इंडस्ट्री और उनके स्टार्स को लगातार पॉपुलैरिटी हासिल होती है। इसी के बजाय अगर Bollywood की बातें करें तो Bollywood में लगातार हिंदुओं की आस्थाओं को चोट पहुंचाने का काम किया जाता है, जिसकी वजह से लगातार ऑडियंस Bollywood को Boycott करती हुई नजर आ रही है। वहीं अगर बात हम KRK की करें तो KRK जहां पहले लगातार मूवी रिव्यूज करते थे, चाहे KRK जो है लाल सिंह चड्ढा को लेकर के उनका रिव्यू देख ले या फिर Brahmastra को लेकर ही उन्होंने एक प्री रिव्यू किया था और मूवी रिलीज होने से पहले ही, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि फिल्म इंडस्ट्री इस वक्त बेहद बुरे दौर से गुजर रही है और ऐसी फिल्में बना रही है जिसकी वजह से Bollywood लगातार बर्बाद होने की कगार पर है। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।